तो लगबक सभी लोगों ने ये कविता पढ़ी होगी पर आज चांद का जवाब भी पढ़ लिजे। तो कविता थी हट कर बैठा चांद एक दिन माता सेवय बोला सिल्वा दो मा मुझे उनका मोटा एक जिंगोला संसन भैती हवा रात भर जाड़े से मरता हूँ ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ आसमान का सफर और ये मौसम है जाड़े का ना हो अगर तो लादो कुर्ता ही कोई भाड़े का बेटे की सुन बात माता ने कहा अरे सलोने कुशल करे भगवान लगे मत तुझको जादू टोने जाड़े की तो बात ठेक है पर मैं तो डरती हूँ एक नाप में कभी नहीं तुझको देखा करती हूँ कभी एक अंगुल भर चोड़ा, कभी एक फुट मोटा, बड़ा किसी दिन हो जाता है और किसी दिन छोटा घटते घटते और किसी दिन ऐसा भी होता है, नहीं किसी को आखों से तो दिखलाई पड़ता है अब तू ही यह बता, नाप तेरा किस रोज सिलवाएं, सीधे एक जिंगोला जो हर रोज बदन में आए तो अब चांद का जवाब सुनें, हसकर बोला चांद, अरे माता तू इतनी भोली, दुनिया वालों के समान क्या तेरी मती भी डोली हसकर बोला चांद, अरे माता तू इतनी भोली, दुनिया वालों के समान क्या तेरी मती भी डोली घटता बढ़ता नहीं कभी मैं, वैसा ही रहता हूँ, केवल ब्रमवश दुनिया को घटता बढ़ता लगता हूँ आधा हिस्सा सदा उजाला, आधा रहता काला, इस रहस को समझ न पाता भ्रमवश दुनिया वाला अपना उजला भाग धरा को क्रमशे दिखलाता हूँ, एकम दूज तीज से बढ़ता पूनम तक जाता हूँ फिर पूनम के बाद प्रकाशित हिस्सा घटता जाता, पंद्रुवा दिन आते आते पूर्ण लुप्त हो जाता दिखलाई में भले पड़ूना, यात्रा हर दम जारी, पूनम हो या रात अमावस चलना ही ला जारी चलता रहता आसमान में, नहीं दूसरा घर है, फिक्र नहीं जादू टोने की, बस सर्दी का डर है देदे पूनम की ही साइस का कुर्टा तु सिल्वा कर, आएगा रोज बदन में, इसकी मत चिंता कर अब तो सर्दी से भी जादा एक समस्या भारी, जिसने मेरे इतने दिन की इज़त सभी उतारी कभी अपोलो मुझ को रोंदा, डूना कभी सताता, मेरी कंचन सी काया को मिट्टी का बतलाता मेरी कोमल काया को कहते रौकिट वाले, कुछ उबर खाबर जमीन है, कुछ पहाड कुछ नाले चंद्रमुखी सुन कौन करेगी गौरव निच सुष्मा पर, खुश होगी कैसे नारी ऐसी भद्धी उक्मा पर, कौन पसंद करेगा ऐसे गड़ों और नालों को, किसकी नजर लगेगी अब चंदा से मुखवालों को चंद्रियान भेजा भारत ने भेद और कुछ हरने, रही सही जो पोल बचीती उसे उजागर करने एक सुहाना भ्रम दुन्या का क्या अब मिट जाएगा, नन्ना मुन्ना क्या चंदा की लोरी सुन पाएगा, अब तो तू ही बतला दे मा कैसे लाज बचाओं और अंधेरे की चादर क्या सागर में छुप जाओं, कैसे लगी करीता, बताना